हे फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है ना, वो आपको दिख रही होगी mathri, पर इसके साथ ही मैंने कुछ ऐसा स्पेशल बनाया ना जो खा के और जो बना के आपको मज़ा आने वाली है। मतलब इसमें मैं डालने वाली हूँ एक सीक्रेट सा मसाला, जिसको मैं बनाने वाली हूँ घर पे। उससे क्या होगा ना, इसका जो टेस्ट है ना वो दो गुना तीन गुना बढ़ने वाला है और आपके बच्चे भी मस्त होके खाने वाले हैं और आपको भी ये खा के मज़ा आ जाएगी। तो रोज़ की सिंपल वाली mathri को आज हम देने वाले हैं ट्विस्ट और उसको बनाने वाले और भी tasty. तो Khasta & Kurkuri mathri के लिए तैयार हो जाए जो जिसमें हमने मैदा यूज़ नहीं किया है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने लिया है एक मिक्सी जार, उसमें डालेंगे रवा। तो यहाँ पर मैंने 2 कप जितना रवा डाला है, बहुत सारी बनाई है, मतलब चलते फिरते आप कभी भी खा सकते हो। और इसको हम कर सकते हैं अच्छे से ग्राइंड, तो अच्छे से पाउडर कर देना है इसको। तो बिल्कुल जब तक बारीक एकदम नहीं हो जाता अच्छे से पीस लीजिए। और ये देखिए जो इसका टेक्सचर है आप देख सकते हो, बिल्कुल अच्छे से पाउडर बन गया है। तो ये हमारा जो रवा है बिल्कुल बारीक हमने पीस लिया है। अब हम इसको खाली कर देंगे एक बर्तन में, मतलब जो परात लिए उसमें हम इसको खाली कर देंगे और इसी में ही हम डालने वाले हैं आटा। तो ये गेहूँ का आटा है, मैं तो घर पे पिसवाती हूँ गेहूँ, इसलिए अदरवाइज़ आप अगर बाहर का भी रेडीमेड भी लाते हो तो वो भी यूज़ कर सकते हो। और साथ ही इसमें डालेंगे नमक और तेल मोइन के लिए। तो यहाँ पर लगभग 4 टेबलस्पून जितना हमने ऑयल यूज़ किया है। और अगर आप चाहो तो इसमें बहुत सारा कुछ डाल सकते हो, जैसे अजवाइन वगैरह डालते हैं, बट मैंने इसमें नहीं डाली है ताकि ये फुली फुली सी बने। तो बस अब इसको अच्छे से पहले इस तरह से मुट्ठी बंद आए इतना ही हमको ऑयल डालना है और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हम इसमें नॉर्मल वाटर यूज़ करेंगे और अच्छे से बांध देना है। और जो आटे की जो कंसिस्टेंसी होगी ना, वो हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं रखना है, तो मीडियम डो की कंसिस्टेंसी चाहिए। तो यहाँ पर जो मैंने पानी यूज़ किया है वो 1.5 कप जितना है। तो ये डिपेंड करता है कि आप गेहूँ का आटा अगर, अ, पिसवा के यूज़ करते हो तो वो पानी थोड़ा ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, और कुछ जैसे अगर बाहर से आप लाते हो तो उसके अकॉर्डिंग आप पानी यूज़ कर सकते हो अगर पानी कम एब्जॉर्ब कर रहा है तो। पर इसकी कंसिस्टेंसी हमें बिल्कुल ही मीडियम डो वाली रखनी है। तो बस थोड़ा सा ऊपर से पानी स्प्रिंकल कर लीजिए और इसको हम रखेंगे ढक के 5 से 10 मिनट के लिए। और जब तक इसको हम सॉफ्ट होने के लिए रख रहे हैं तब तक बनाएंगे मसाला। हमारा जो Secret Masala है उसको बनाएंगे। तो इसके लिए लौंग डाला है, साथ ही जीरा डाला है, यहाँ पर धनिया लेंगे आखा वाला, और ये हमने लिया है Saunf और अजवाइन। अब क्या करेंगे, इनको अच्छे से स्लो फ्लेम पर रोस्ट करना है। इसको अच्छे से चलाते रहिए, रोस्ट होने दीजिए इसको अच्छे से। और जब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाता है, अच्छी सी स्मेल आ जाती है, तब यहाँ पर गैस को बंद करेंगे और थोड़ी देर इसको फिर भी चलाते रहना है जब तक कि जो बर्तन थोड़ा सा गर्म है ना वो अच्छे से ठंडा नहीं हो जाता है। ठंडा बोले तो नॉर्मल। फिर इसको निकाल दीजिए आप किसी बर्तन में। और जब ये ठंडा हो जाएगा, तब हमें इसको ग्राइंड करना है। तो यहाँ पर हमने इसको डाल दिया मिक्सी जार में, साथ में डालेंगे Amchur powder. यहाँ पर हमने Pink Salt लिया है, सेंधा नमक डाल सकते हैं। और साथ ही कश्मीरी रेड चिली ली है तो Kashmiri red chilly powder से ज़्यादा तीखापन नहीं आता। और साथ ही यहाँ पर Citric acid डालेंगे नींबू फूल खटाई के लिए, और भी अच्छा टैंगी फ्लेवर आता है इससे। तो बस ये हमारा जो मसाला है अच्छे से ग्राइंड करके तैयार हो गया है। अब जो आटा है उसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट और मीडियम कंसिस्टेंसी है, बट एक जो बोलते हैं ना सॉफ्टनेस आ जाती है इसमें। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसकी बनाएंगे लोई। और अच्छे से यहाँ पर आप जितनी बनाने मतलब पाँच से छः लोई बनी है मेरी यहाँ पर, तो बस इस तरह से इसको बना दीजिए, अच्छे से रोल कर दीजिए और इसको हम रख देंगे साइड में। इसको ढक के रखना है, बिल्कुल भी ऐसे नहीं कि खुले में छोड़ देना है, नहीं तो उस पर एक हार्ड वाली लेयर बन जाती है। तो इसको अच्छे से ढक के रख दीजिए, किसी बर्तन में डाल के भी ढक के रख सकते हो। और अब एक एक लोई की हम बनाने वाले हैं अच्छे से पूरी रोटी बनाएंगे और उसके बाद उसको कट करेंगे। तो बस आप इस तरह से ले लीजिए एक लोई को, बाकी साइड में ढक के रख दीजिए। और इसकी अच्छी सी एक बढ़िया सी पतली सी, मतलब ज़्यादा पतली भी नहीं और ज़्यादा मोटी भी नहीं, मीडियम कंसिस्टेंसी वाली एक रोटी बनानी है। और इसको कटर की सहायता से या चाकू की सहायता से इस तरह से इसके एजेस कट कर देंगे। और इसको जो भी आपको शेप में कट करना है ना, इस तरह से शेप में कट कर देंगे कटर की सहायता से या चाकू की सहायता से। अगर आपके पास कोई मोल्ड है तो आप उस तरह से इसमें शेप्स कट कर सकते हो। आप चाहो तो इसको डायमंड शेप में कट कर सकते हो, स्क्वायर में कट कर सकते हो, थोड़े बड़े शेप्स ही करेंगे तो बहुत ही अच्छे और क्रिस्पी बनते हैं और दिखने में भी अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए हमने इस तरह से सारी जो mathri है वो कट कर दी है। इसको आप स्टोर कर सकते हो आराम से पंद्रह से बीस दिन के लिए, वैसे महीने भर के लिए भी कर सकते हो, इनको कुछ नहीं होने वाला है। बट थोड़ी थोड़ी बना के आप इसको अगर खाओगे तो जनरली ये फ्रेश रहती है और अच्छी भी लगती है। अब हमें क्या करना है, कट करने के बाद ये हल्की सी जब सूख जाती है ना, तब इसको हम पलट देंगे और इस तरह से दूसरे प्लेट में निकाल देंगे और साइड में हम रख देंगे तेल को गरम करने के लिए। ये देखिए जब ये सूख जाती है ना, तब ये बिल्कुल ईजीली और इसका जो शेप है ना वो ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पर हमने तेल रख दिया एक कढ़ाई में अच्छे से गरम करने के लिए और जब ये तेल अच्छे से गर्म हो जाए इस तरह से आप देख सकते हो, पहले एकदम हाई फ्लेम पे ही रखना है और इसमें सारी जो mathri हम एक एक करके डाल देंगे और उसके बाद जैसे ही अच्छे से फूल जाती है और हम यहाँ पर फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसको अच्छे से होने देना है। लगभग छः से सात मिनट लगता है जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता ना, इसको अच्छे से चलाते रहना है। दो तीन सेकंड्स में आप इस तरह से इसको चला सकते हो। और ये देखिए जब इसका कलर चेंज हो जा हो जाए ना, तब इसको आप निकाल सकते हो अच्छे से। तो यहाँ पर स्लो फ्लेम पे इसको अच्छे से फ्राई करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब हम क्या करेंगे ना, इसको एक बर्तन में निकाल देंगे और उसमें हम डालेंगे अच्छा सा मसाला, अपना जो Secret Masala हमने तैयार किया है। जब ये गरम-गरम है तभी इसमें डाल देना है, because oil रहता है तो वो अच्छे से चिपक जाता है मसाला। और हम इसको निकाल देंगे एक अलग से बर्तन में। तो इसी तरह से हम तैयार करेंगे सारे बैचेस। यहाँ पर फिर से गरम ऑयल में हमने डाल दिया है और इसको अच्छे से हम स्लो फ्लेम पर इसको चला लेंगे। ये देखिए इस तरह से गरम फ्लेम में जब हम लोग, अ, मतलब जब गरम रहता है तेल तब हम डालते हैं ना, तो सारी जो mathri अच्छे से फूल जाती है। और उसके बाद हमें स्लो फ्लेम पे इसको चलाना है ताकि वो क्रिस्पी हो जाए। और जब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाता है ना अच्छे से, तब इसको निकाल देना है। जब ये ठंडी होती है ना तब आप इसको टेस्ट करोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये क्रिस्पी है। अगर गरम-गरम आप इसको तोड़ने की कोशिश करोगे तो हो सकता है हल्का सा आपको सॉफ्टनेस लगे उसमें। तो बस इसी तरह से मसाला हर बैच में हम डालेंगे और ये हमारी जो mathri है ना अच्छे से इसको मिला के मसाले के साथ और उसको अलग बर्तन में निकाल देंगे। तो इस तरह से सारी mathri हमें तैयार करनी है और सबको सर्व करना है। एंड बच्चे तो एकदम आराम से खाएंगे, आपको भी टेंशन नहीं कि बच्चे घर का ही नाश्ता खा रहे हैं, बाहर का नहीं खा रहे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है ना तो सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को and don't forget to share with your friends and family. Bye bye.